Hello students, April 2024 and October 2024 आज हम मैथमेटिक्स सब्जेक्ट लेकर आए हैं और आज हम बताने वाले हैं कि मैथमेटिक्स में ऐसे कौन कौन से चैप्टर हैं जो ऐड किए गए हैं और आपके एग्जाम में मैथमेटिक्स का कैसा पैटर्न होगा, किस तरह के सवाल पूछे जाएंगे, कैसे आप घर में पढ़ सकते हैं और कौन कौन चैप्टर से विशेष ध्यान रखना है, किन चैप्टर्स पे हल्के पढ़ेंगे तब भी काम हो जाएगा। सारे टिप्स एंड गाइडेंस के साथ आज हम आपको क्लियर करने वाले हैं। सारी समस्याएं, सारा कंफ्यूजन, सारा टेंशन आपका आज हम हटा देंगे। बस आपको बिंदास तरीके से क्या है सिलेबस को पढ़ना होगा और एग्जाम में अच्छे मार्क्स लाना होगा। चलिए आज के इस सेशन को हम शुरुआत करते हैं। मैं आपका सूरज सर स्वागत करता हूं आज के इस सेशन में और आज हम 12th class के मैथमेटिक्स के सिलेबस पैटर्न एंड बहुत सारी चीजों के बारे में बात करने वाले हैं। देखिए, जब हम मैथ में आते हैं तो हमारे पास मैथ के दो बुक्स हैं। कितने बुक हैं? दो बुक है। ये जो है ये बुक 1 है, ठीक है, और ये जो है बुक 2 है। ये दो किताबें हमें बेसिकली पढ़नी होती है। बुक 1 पढ़ना होता है और हमें बुक 2 पढ़ना होता है। तो बुक 1 और बुक 2 का ऐसा हिसाब किताब है, अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ये बुक 1 अब तक tma के चैप्टर हुआ करता था, ठीक है, और बुक 2 जो है ये पीई के चैप्टर हुआ करता था। कुछ इस तरह का अपना सिस्टम था कि बुक 1 हमें पढ़ना ही नहीं होता था क्योंकि वो tma का चैप्टर है, और बुक 2 हमारा जो है वो कैसा है, पीई का चैप्टर है, तो हमें सारा बुक 2 पढ़ना था। लेकिन थोड़ा सा ट्विस्ट लाया गया, थोड़ी सी चीजें चेंज हुई है, थोड़ा सा बदलाव आया है। कैसे क्या बदलाव आया है, आइए हम आपको बताते हैं चेंजेस क्या आए हैं। इसमें कुछ चैप्टर को ऐड किए गए हैं। तो जो चैप्टर्स ऐड किए गए मैं आपको बता रहा हूँ कौन कौन से चैप्टर जो ऐड किए गए हैं। उसमें तो एक तो आपका चैप्टर्स का नाम बता रहा हूँ 13, 14, 15 और ये 16, ये चार चैप्टर को ऐड कर दिए गया है। यानी कि आपके लिए मैथमेटिक्स जो पहले केवल बुक 2 पढ़ के आप खुश हो जाते थे और बुक 1 नहीं पढ़ना होता था, बोलते तो on demand वाले पढ़ते हैं ना, हम थोड़ी ना पढ़ेंगे। लेकिन यहाँ पर जो है थोड़ा सा मैथ के सिलेबस को बढ़ा दिया गया है और मैथ का सिलेबस पहले से अब ज़्यादा मेहनत करना होगा, मैथ के सिलेबस इंक्रीज हो गया है, ठीक है। अब NIOS का इसमें क्या माइंडसेट है, क्या कुछ है, वो तो वही जाने, लेकिन हाँ चार चैप्टर से बढ़ोतरी की गई है और <laughs> इंक्रीमेंट हुआ है सिलेबस में। देखिए मैं आपको यहाँ पर इसका बताता हूँ। अब मुझे भी ये चार चैप्टर्स जो है नए लेटेस्ट अपडेट में करवाऊंगा बेहतरीन तरीके से। इसको देखिए, यही चैप्टर है यहाँ पर, ये आपका यहाँ पर है chapter 13 Cartesian system of rectangular coordinates. हालांकि आसान चैप्टर है ये, ठीक है, कोई चैप्टर में दिक्कत नहीं है इनका। स्ट्रेट लाइन, ठीक है, और ये सर्कल, तो ये वाला जो है ये तीन चैप्टर यहाँ पर हो गया। और यहाँ कोनिक सेक्शन, कोनिक मतलब आप ये नहीं कह सकते कि भाई चैप्टर जो है बहुत इजी है। मैथ का चैप्टर कोई भी होता है वो अपने आप में ही कमाल का चैप्टर होता है, उसके अंदर कॉन्सेप्ट होते हैं, प्रैक्टिस होता है, सब कुछ होता है। तो अभी ये सरदर्दी बढ़ा दिया है तो आपको लेना ही पड़ेगा, करना ही पड़ेगा। एनीवे हम आपको पहले एक बार इसका बता देते हैं कि कैसे इनका नया सिलेबस का पैटर्न वगैरह है, इसमें ध्यान से देख लीजिएगा जरा। तो जैसे कि आप यहाँ पर आएंगे, है ना, तो यहाँ पर देखिए लिखा हुआ tma 40% of syllabus, total 15 chapters हैं इसमें जो tma वाले हैं। और यहाँ पर देखिए 11 चैप्टर और ये 12 चैप्टर, यानी 11 दूनी 22 23, टोटल 23 चैप्टर्स हैं जो आपको पीई में पढ़ना है, ठीक है ना, पब्लिक एग्जामिनेशन में पढ़ना है। तो 15 लेसन्स में जैसे कि वही बुक 1 का ही सारा है, सेट, रिलेशन, फंक्शन, ट्रिग्नोमेट्रिक, सारा बुक 1 का ही है, ये सब बुक 1 का, binomial, permutation, combination, principle mathematics, सब measurement of dispersion, random probability. बस इसमें एक काम जो इन्होंने किया है कि जो रिलेशन एंड फंक्शन 2 चैप्टर 23 था, ये वाला जो चैप्टर था ना अपना, ये पी का चैप्टर हुआ करता था, यानी कि ये बुक 2 का है, ये बुक 2 चैप्टर 20 से स्टार्ट हो जाता है, तो ये बुक 2 का था। अब केवल इसको नहीं पढ़ना पड़ेगा, रिलेशन एंड फंक्शन 2 हालांकि आसान चैप्टर था, इसको कोई दिक्कत नहीं है। कोनिक सेक्शन था, कोनिक सेक्शन हार्ड है थोड़ा सा, उसकी जगह यही दे देता, पर पता नहीं इसको हटा के जो है वो डाल दिया। अच्छा कोई बात नहीं, ये ध्यान रखिएगा थोड़ा कि 23 वाला अब हट चुका है बुक 2 में से, बाकी अपनी जगह ठीक है। अच्छा इधर हम बात कर लेते हैं जरा, तो जब हम इधर बात करते हैं अपना, तो यहाँ पर जो है इस तरीके से देखिए, ये 50% आपका 11 चैप्टर्स है जो कि ऑब्जेक्टिव है, एमसीक्यू क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, और 50% में आपको सॉल्व करना पड़ेगा, प्रॉपर कॉपी पे आपके आंसर शीट पे सॉल्व करना पड़ेगा, तब जाके आपका होगा। तो जैसे कि अगर आप यहाँ पर देखिए तो ये जो चैप्टर्स मैंने आपको बताया, चैप्टर 13, 14, 15 और ये जो चैप्टर बता रहे 16, एक सरदर्दी वाला चैप्टर ऐड हो गया है। सरदर्दी नहीं कहेंगे, अब पढ़ना है तो पढ़ना है भाई, पढ़ाएंगे बिंदास तरीके से, बढ़िया नंबर आएगा। कहते हैं हर आपदा में अवसर ढूंढने वाला ही कामयाब होता है। तो अगर कुछ चेंजेज आए, कुछ बदलाव आए तो हम भी पूरी तरीके से तैयार रहेंगे। मैं भी अपने लाइव क्लासेस में, अपने बैचेज में स्टूडेंट्स को प्रिपेयर कर दूंगा, प्रैक्टिस करा दूंगा। मतलब मेरा तो यही मानना है कि 19 एबव मैथ में नंबर आना ही चाहिए। आगे बढ़िए, यहाँ पर देखिए वो सारे चैप्टर फिर से आपको मिल जाएंगे, लेकिन फर्क ये है ना, देखिए ऊपर में भी ये जो 13, 14, 15 है, इसको आपको लिखना नहीं है, बस पढ़ना इस तरीके से कि सॉल्व कर दें। और अगर इसमें आप नहीं भी उतना लिख पाते हैं लाइन बाय लाइन, लेकिन आप आंसर तक पहुंच जाते हैं तो आपके लिए बड़ा गुड होगा, बढ़िया होगा। पर कोनिक सेक्शन में आपको पूरा का पूरा पढ़ना पड़ेगा कि हमें ऐसे ऐसे सॉल्व करना है, ये चीजें करनी है। इसके अलावा देखिए अभी तक क्या था, मैट्रिसेज वाले चैप्टर में रिटर्न पूरा करना पड़ता था, वैसा कुछ नहीं करना है, सीधे एमसीक्यू आएगा। इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस, अब देखिए जो डिफरेंशिएशन था, जैसे चैप्टर 25 से हमारा स्टार्ट हो जाता है, जब पहले इधर देख लीजिए, determinants, inverse of matrix and its application, ये सारे रिटर्न है इधर वाले जितना आप देख रहे हैं। अब इधर में देखिए ये जो स्टार्ट हुआ है लिमिट एंड कंटिन्यूटी, ये जो चैप्टर है ये दे सकते थे चाहते तो इधर वाले में, मतलब एमसीक्यू वाले में, लेकिन नहीं दिया जानबूझ के, ये दे दिया है थ्योरी वाले में, आपको बनाना पड़ेगा फिर, ठीक है।
अब ये जो डिफरेंशिएशन का दिया है, ठीक है, ये डिफरेंशिएशन का है, तो अब ये चैप्टर आसान है, इसको इधर दे दो तो ज्यादा मजा आता, लेकिन इधर दिया, चलिए कोई बात नहीं। इंटीग्रेशन दिया है एंड डिफरेंशियल इक्वेशन दिया है। तो हालांकि एक बात मुझे अच्छा लगा कि जो डिफरेंशियल इक्वेशन और इंटीग्रेशन दिया है, ये वाला इधर दिया है, तो that's good. But एक बात ये भी है कि भाई अगर एमसीक्यू क्वेश्चंस भी पूछा गया है, अगर डिफरेंशियल इक्वेशन का है और अगर उसका 4-5 लाइन में उसका सोल्व करने पे आ रहा है, तो बिना पढ़े और बिना उस स्टेप को गुजरे आप मतलब भले वहां पर ना लिखें, साइड में करें, रफ वर्क करें, पर सोल्व तो करना ही पड़ेगा। और जिसको आता है उसका क्या एमसीक्यू और क्या उसका थ्योरी, बात तो एक ही है। कोई मैथ में वो कहानी की तरह कुछ लिखने का पैसेज वैसे तो है नहीं, तो उसके लिए सब बराबर है मैथमेटिक्स में। तो ये माइंडसेट ही हटा दो, जब तक आप पूरा पढ़ोगे नहीं तब तक कुछ होने वाला नहीं है, ठीक है। इसके अलावा इधर differentiation of exponential and logarithm, application of derivatives and definite integrals. इसके अलावा देखिए introduction to 3 dimension geometry, vectors, ये सारा वही इधर आ गया। इधर प्लेन स्ट्रेट लाइन यहाँ पर हो गया, और यहाँ पर जो है मैथमेटिकल रीजनिंग और ये लीनियर प्रोग्रामिंग, ठीक है। तो अपना ये वाला जो है पूरा सेगमेंट था जो मैंने आपको यहाँ पर समझा दिया, बता दिया। अब आइए मैं आपको एक सैंपल इसका लेके चलता हूँ कि इसका कैसा सैंपल पेपर NIOS ने अपडेट किया है या रिलीज किया है, क्या उसका हिसाब किताब है, वो हम एक बार देख लेते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो अगर हम इसको देखें, ये लिंक और ये पीडीएफ मैं अपने WhatsApp channel पे दे दूंगा, ठीक। आप जितने भी विद्यार्थी हैं लिंक में जाइए, डिस्क्रिप्शन में WhatsApp channel का मैं लिंक दे दूंगा, डायरेक्टली सभी लोग WhatsApp चलाते हैं तो वहां आप डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। देखिए यहाँ पर जब हम मैथमेटिक्स में आते हैं तो इसको हम डाउनलोड कर लेते हैं और ये हमारा डाउनलोड हो गया। अब देखिए सबसे पहले सैंपल क्वेश्चन पेपर है यहाँ पर, तो मैं इसका देख रहा था। पहले तो भैया 40 नंबर का वो सवाल होगा जो एमसीक्यू में जाएगा, जैसे कि यहाँ लिखा है the distance between two points, है ना, the coordination of three centroid of the triangle which vertices are this this this, coordinates of the mid point हो गया, ये हो गया। तो ये सारे के सारे सवाल आपको जो है देखिए इस तरीके से देंगे। Equation of the line passing through ये। अब देखिए मुझे एक बात बताइए, जैसे इस सवाल को लेते हैं the equation of the line passing through 3 7 and -2 -4। अब इसको बिना सोल्व किए कैसे पता चलेगा इसका आंसर कौन सा है?
ये तो केवल कहने वाली बात रह गई, कहने वाली बात रह गई ना ये तो। अरे रिटर्न वाले में तो फिर भी एक था कि चलो कुछ स्टेप देखिए टीचर नंबर दे देगा, लेकिन इसमें आप पूरा मेहनत करोगे, कहीं गलती से मिस्टेक कर गए और गलत आंसर तक पहुंच गए तो गए काम से आप। अब बाकी सब्जेक्ट के लिए तो ठीक है, पर मैथमेटिक्स में ज्यादा रिस्की हो गया है। अब आपको बहुत सोच समझ के बहुत प्रैक्टिस के साथ आगे बढ़ना पड़ेगा। बाकी कहे सर हम तो तुक्का लगा देंगे, तो ठीक है, किस्मत अच्छी है तो पूरा नंबर लाओगे, ठीक है। ये सारी चीजें हैं यहाँ पे, तुक्का लगाने वालों की वजह से ही NIOS ने पूरा MCQ नहीं किया है। <laughs> देख रहे हैं 2/3 and B order 3/2 देना, AB क्या होगा, ये क्या होगा, ये सारी चीजें यहाँ पर जाती है। टोटल देख रहे, देखते जाइए 17 18 19 20 21 22 23, आ जाओ आ जाओ, ये देखिए ये देखिए ये देखिए 31 32 33 34 35 36, ये सारे सवाल यहाँ पर है, ये सब सोल्व करवाएंगे हम अपने बैचेज में। 38 और ये देखिए 39 और ये देखिए 40। अरे यहाँ पर तो इन्होंने 41 भी कर दिया, 42 भी कर दिया, 43 भी कर दिया। ओ हाँ हाँ हाँ, मैथ में तो 100 नंबर का पेपर होता है ना, तो 50 MCQ होगा, इस बात को ध्यान नहीं दिया। लो जी मजा आ गया आपको, मतलब मैथ में जिसको अच्छा पकड़ होगा तो खाली MCQ में 50 नंबर लेगा, क्या बात है, बढ़िया। मतलब जिसका सही चला गया तो एक नंबर नहीं कटेगा, 50 के 50 एकदम डन हो जाएगा। मतलब मार्क्स लाना काफी आसान हो गया जो पढ़ के जाएगा उनके लिए, ठीक है। बस सही सही करके आना है। 47 पहले एक तो ये होता था ना कि सर वो क्या बोलते हैं, टीचर लोग नंबर देते नहीं है, नंबर काट देते हैं, ये करते वो करते हैं। अब तो 50% सिलेबस ही MCQ है, तो उसमें अगर आप सही करके आओगे तो आपके एक नंबर में कौन खा जाएगा नंबर, कोई नहीं खाएगा। तो पूरा 50% आपका डन है अगर आप सही से पढ़ के जा रहे हो। बाकी के 50% करोगे तो मतलब नॉर्मली अब स्कोर बढ़ जाएगा और परसेंटेज भी बढ़ जाएंगे NIOS का। अब तो ये सारी चीजें स्टेटमेंट वगैरह देखिए यहाँ पर ये 50 नंबर पूरा हो गया यहाँ तक, ठीक है। उसके बाद जो है यहाँ से देखिए नीचे से जो है इनका मैथमेटिक्स का सब्जेक्टिव क्वेश्चन पेपर स्टार्ट होगा और इस तरीके से ये क्वेश्चंस होंगे, जिसमें ये क्वेश्चंस हो गया find the equation of hyperbola with what, देखिए पूछ दिया ना, हाइपरबोला का पूछ दिया, डिटरमिनेंट मैट्रिसेस का पूछ दिया, इसकी वैल्यू बताइए, ये बताइए, ये बताइए, ये कीजिए, ये कीजिए, ये कीजिए, है ना। ये सारी चीजें जो भी है यहाँ पर डेफिनेट इंटीग्रेशन दे दिया यहाँ पर, क्योंकि इधर की साइड में था, इस तरीके से इसको इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन यहाँ प्रूव करने के लिए दे दिया। ये सारे इस तरह सवाल यहाँ पर दे दिया आपको। तो ये इसमें भी जो है आपके 50 नंबर के हिसाब किताब होगा। अच्छा ये मार्किंग स्कीम यहाँ से हो गया, तो आपके यहीं तक था यहाँ पे, ठीक है। सो कहने का मतलब ये हुआ कि यहाँ पर जो रिड्यूस हुआ है चैप्टर, ये जो रिड्यूस हुआ है वो चैप्टर 23 हुआ है, 23 को रिड्यूस किया गया, बाकी इन सबको ऐड किया गया है। तो मैथमेटिक्स में हम एक चीज विद्यार्थियों को हमेशा बोलते हैं, और वो हम ये बोलते हैं कि देखिए फिजिक्स और केमिस्ट्री एक महीना पहले भी स्टार्ट करेगा तो वो पास कर जाएगा, लेकिन अगर आप ये गलती मैथमेटिक्स में करते हैं तो पास छोड़िए, मतलब अच्छा नंबर लाने में भी आपको सोचना पड़ जाएगा। दूसरी बात, कई बार ऐसा होता है जब हम मैथमेटिक्स को पढ़ने के लिए जाते हैं तो हमारा बेस ही कमजोर होता है, होता है ना, जैसे हमारा 9th 10th कमजोर रहा है, जैसे लीनियर इक्वेशंस हो गए, या बहुत सारे ऐसे टर्म्स हैं, अलजेब्रा है, या बहुत सारे ऐसी चीज़ें हैं, क्वाड्रेटिक इक्वेशंस हैं, पॉलिनोमियल्स है, बहुत सारे ऐसी चीज़ें जिसको हमने ग्राफ्स है, जिसको हमने हमारा कमजोर है, डेसिमल सिस्टम है, या बहुत सारे ऐसे फैक्टर्स हैं, फ्रैक्शंस के हैं, तो भाई हमें प्रॉब्लम होता है। तो अगर आप सही समय से पढ़ना शुरू करोगे और हमारे गाइडेंस में आओगे तो हम तो सबसे पहले आपको जो है बेसिक मैथ ही करवाते हैं कि लो जी एक महीना बेसिक मैथ करो अच्छे से और अपना मैथ कंप्लीट करो। हमने पूरा पीडीएफ बना रखा है पहली क्लास से लेकर 8वीं क्लास तक, फिर 9वीं 10वीं का आपको देंगे, तो एक सीक्वेंस में आपको एक हफ्ते के अंदर पूरा बेसिक कंप्लीट करा देंगे। कैसे कैसे जाएगा, जैसे डिवीजन अलजेब्रा का होता है, मल्टीप्लीकेशन होता है, फार्मूला होता है, वो सब चीजें हम आपका कंप्लीट करवा देते हैं। Then after कहते हैं कि आप भूखे शेर की तरह टूट पड़ो इन पे, लेकिन अगर आप लेट करेंगे आपके पास समय ही नहीं होगा, है? और उसके बाद जो है आप एकदम आ जाएंगे कि हाँ जी हम तो मैथ के सॉल्व करेंगे। तो जिस बिल्डिंग की नींव ही कमजोर होगी वो बिल्डिंग कैसे तैयार होगी। और दूसरी बात, अगर आपका नींव मजबूत भी है तो कम समय में बाकी सब्जेक्ट्स भी होते हैं, और मैथ का इतना भारी भरकम सिलेबस है, कहाँ से आप कर पाएंगे। तो राइट टाइम पे राइट वे पे करना बहुत जरूरी है, क्योंकि ये समय कभी किसी के लिए नहीं रुकता है। जिंदगी में बहुत पैसे खर्च कर लोगे, और मैं सच बताऊं ईमानदारी से आपको, जब मैंने 10th किया था ना, और उसके बाद जब मैं 11th में गया था और मुझे IIT JEE की तैयारी करनी थी ना, तो मेरे घर वालों को कर्ज लेना पड़ा था। पता है, सोना हमारा था गिरवी रखना पड़ा था किसी को दे के, और उसके बाद पैसे हमने लिए थे, क्योंकि उसमें आप जानते हैं कि कितना लाखों रुपए लग जाता है। और उसके बाद जाके हमने उन टीचर्स कोचिंग्स में दिए थे, और उसके बाद हमारा पैसा डूब भी गया कई जगह पे, क्योंकि वो पढ़ाते ही नहीं थे ढंग से। फिर दूसरी बार हमें पैसा लगाना पड़ा। आज ऐसे ही नहीं इस नॉलेज के साथ खड़े हैं। तो अगर आप आज की डेट में कहेंगे सर आपका कोर्स 1250 रुपये का रिकॉर्डेड है, अरे सर 1250 रुपये का है, आप लाइव 555 में ले रहे हैं 3 महीने, अरे सर, अगर आप ऐसा सोच रखेंगे और मैथमेटिक्स 12th की बात कर रहे हैं, हमें हमारे टाइम में इतना सस्ता कोई मिलता तो हम घर से बाहर जाते ही नहीं, कमरा रेंट लेना पड़ता था, लेके पढ़ना पड़ता था, मतलब रेंट भी दें, खाना भी खुद बनाना, हर चीज करना, बहुत सारा काम होता है। आप देखिए बाहर में कैसे क्या होता है। तो जो आपको बेस्ट फैसिलिटी मिल रही है, समय आपके पास कम है, बहुत सारी चीजें हैं, तो इसमें ये सारी चीजें मत लाओ आप, ठीक है ना। आपको बस क्या है, अपना मेहनत करना है, हमें आगे बढ़ना है। कोई रास्ता दिख रहा है, रास्ता पकड़िए, लेकिन रास्ता उस रास्ते पे जाने से पहले कंफर्म हो जाइए। आप हमारा कोर्स क्यों लोगे, जाओ उसको डेमो वीडियो देखो, क्लासेस देखो, अच्छा लग रहा है तो आगे बढ़ो, नहीं तो कोई बात नहीं। मतलब कहने का मतलब है कि बात पैसे की केवल नहीं है, बात यहाँ कैरियर की भी होती है, बात यहाँ पर बच्चे के पूरे भविष्य की होती है। क्योंकि एक बार बैक लग जाता है या प्रॉब्लम होता है तो वो सेशन ही खराब हो जाता है, और जो सेशन आपका है वो चेंज हो जाता है तो बहुत दिक्कत हो जाती है। इसी के साथ हम अपनी वाणी को विराम देंगे, मिलेंगे नए अपडेट के साथ, नए कंटेंट के साथ। तब तक ऐसे ही हंसते खिलखिलाते मुस्कुराते रहिए। Thank you, wish you all the best.